दुर्गुण कहते हैं मानसिक विकारों को, और सद्गुण कहते हैं मानसिक अच्छाइयों को, और दुराचरण कहते हैं शरीर संबंधित विकारों को। मनगत विकार को हम दुर्गुण कहते हैं, शरीरगत विकार को हम दुराचरण कहते हैं। अगर मानस भवन आपका सद्गुण संपन्न हो गया, शरीर आपका सदाचरण संपन्न हो गया, वाणी आपकी सद्वचन संपन्न हो गई, तो आपके कल्याण का मार्ग वहीं से प्रशस्त हो गया। तो अपने अंदर उतरकर अपने आप को झांकना, गड़बड़ी यही है। हम पचासों साल से ध्यान करते हैं जिसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। अंधकार में कोई गड़बड़ी नहीं है, प्रकाश में कोई गड़बड़ी नहीं है। हमारे बंधन और मोक्ष का कतई कारण नहीं है। व्यर्थ के पानी पेर रहे हो एकदम। मन एवं मनुष्याणां कारणं बंध मोक्षयो, मन हमारे बंधन और मोक्ष का कारण है, इसलिए मन पर ध्यान दो। असंयतात्मना योगो दुष्प्राप इति मे मति ही। असंयत मन इंद्रिय वाला आदमी योग को उपलब्ध होगा, महाराज कृष्ण कहते हैं, हमको संदेह। संजात्मना तु यत्ता, संयत मन इंद्रिय वाला साधक साधिकाएं अब ध्यान साधना करके योग को उपलब्ध हो सकता है, आत्मस्थिति को उपलब्ध हो सकता है। तो राम जी रोज ध्यान करते थे, रोज अपने आप में उतरते थे, आत्मसमीक्षक थे राम जी, इसलिए अपने भाई की भी चरित्र चारित्रिक समीक्षा की। एकांत अवसर पाकर के राम जी ने कहा कि लखनलाल, पुष्पम दृष्ट्वा फलम दृष्ट्वा, देखिए जिम्मेदारी जा रही है भाई बहनों पर। पुष्पम दृष्ट्वा फलम दृष्ट्वा दृष्ट्वा च नवयौवनाम निर्जने कांचनम दृष्ट्वा कश्चन विचलेन मना। जंगल में ही फल फूल से लदे पेड़ों को देखकर, पगडंडी से जाती हुई नवयुवतियों को देखकर, एकांत प्रदेश में स्वर्ण भंडार को देखकर राम का प्रश्न हुआ कि लखनलाल, कस्य न विचलेन मना, किसका मन विचलित नहीं हो जाएगा। लखनलाल जी मुस्कुरा दी और हंसते हंसते लखनलाल ने कहा, भैया देखिए जिम्मेदारी जा रही है, माता पतिव्रता जस्य और पिता सत्यव्रतस्तथा। लखनलाल ने कहा, भैया जिसकी मां पति परायणा और धर्मशीला हो, जिसकी मां एक पत्नी एक पति परायणा और धर्मशीला हो, साधना परायणा हो, और उसी जगह पिता एक पत्नी व्रत धर्म का पालन करने वाला हो, सदाचारी हो, साधना परायण जीवन जीता हो, ऐसे आदर्श माता पिता के संजोग से जिसकी पैदाइश होगी, विकार के हेतु उत्पन्न होने पर भी उसके चित्त में विकृति नहीं आएगी। ये जिम्मेदारी माता पिता की है।
उभाभ्यांग जस संभूता तस्य न विचलन मना। ऐसे आदर्श माता पिता के संजोग से जिस बच्चे की पैदाइश होगी, विकार हेतु सतविक्रियन्ते जेसांग चितांग हीरा, विकार के हेतु उत्पन्न होने पर भी उसके चित्त में विकृति नहीं आ सकती है। कबीरदेव कहते हैं भाई बहनों, बिगड़ो ना ही बिगाड़ो, पहले माता पिता अपने जीवन को बिगड़ने नहीं दो। जहां से हमारे जीवन का उपक्रम होता है, माता पिता का आहार विहार सही हो जाए, माता पिता की क्रियाकलाप सही हो जाए। आज हम जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। कबीर के एक सूत्र को हर एक आदमी हृदयंगम कीजिएगा कि बिगड़ो ना ही बिगाड़ो। हमारा शरीर बना है, गौर कीजिए, लागत किसकी है उसमें? आधा मसाला माता जी का और आधा मसाला, बोलो न हुआ काम करे छतयो, आधा मसाला माता जी का है, आधा मसाला पिताजी का है। और जैसा मसाला होगा वैसा ना भवन बनेगा ही जी। अब मसाला है मुर्गी वाला, मसाला है अंडा वाला, मसाला है शराब वाला, मसाला है जर्दा वाला, मसाला है चाय वाला। पिंड कैसा तैयार होगा? मसाले गड़बड़ है। इसलिए उस समय माता पिता को सही हो जाना चाहिए, शुद्ध सात्विक आहार लें। सबसे बड़ा काम करने जा रहे हो संतति पैदा करने। संतति पैदा करना सबसे बड़ा यज्ञ है धरती पर। <clears throat> अगर माता पिता का मसाला सही है, गर्भाधान हो गया, हमारी माताएं पिताजी का काम पूरा हो गया, बीज डाल करके बेचारा चला गया जहां के तहां। हम पल्लवित पुष्पित होते हैं नौ महीने तक मातृगर्भ में, माता पिताजी का कोई लागत नहीं है। अब अब माँ जो रस भोजन लेती है उसका रस बनता है, माँ की नाभि से बच्चे की नाभि जुड़ी रहती है, जरूरत भर बच्चा रस ले लेता है। उस समय हमारी माताएं शुद्ध सात्विक आहार लेती हैं, उसका चारित्रिक निर्माण हो रहा है। जिस घर में रहती है अच्छे अच्छे चित्रों को दीवार में रखती है, उन चित्रों को देखती है, माँ के आंख से देखे गए सुंदर चित्रों का असर गर्भगत बच्चे पर पड़ता है। गर्भ में बच्चा है, माताएं अगर अच्छी अच्छी बातों को सुनती है तो माताओं के द्वारा सुने गए अच्छे बातों का संस्कार गर्भगत बच्चे पर पड़ता है। इतनी सावधानी बरतनी है। अगर माता पिता का देखना सही है, सुनना सही है, खाना सही है, तो पच्चीस प्रतिशत बच्चे का निर्माण वहीं हो गया। गर्भ से बाहर बच्चा आता है, मां बड़ी सावधानी बरतती है। हमारे यहाँ की आदर्श माताएं नवजात शिशु गोद में आ जाए उसको तेल उपटन लगाती है, हाथ पैर सीधी करती है, हाथ पैर सीधा करती है वो।
अब बच्चा रोता है तो कुछ लोरी गाती है कि शुद्धोसी बुद्धोसी निरंजनोसी संसार माया परिवर्जितोसी। मदालसा नाम की आदर्श माँ ने बच्चों के हाथ शरीर में तेल लगाया, उपटन लगाया, झुलाया इधर उधर, बच्चा रोता है तो कहा शुद्धोसी। देखिए बचपन से उसके संस्कार कितने परिपक्व दिए जा रहे हैं। तुम शुद्ध हो, तुम बुद्ध ज्ञान स्वरूप हो, संसार माया परिवर्जितोसी, सांसारिक मायिक प्रपंच से तुम्हारा शुद्ध स्वरूप एकदम भिन्न है बेटा। इस तरह की बातें कहते कहते मदालसा ने अपने सारे बेटे को वैरागी बना दिया, शुद्ध ज्ञानी और एक ऋषि नंबर का ऋषि हुआ सब। आज ये बोध हमारी बहनों को नहीं है। ये तो खाना पीना अटर पटर है। एक दिन तो एक गर्भवती औरत को देखा, हुक्का पी रही थी, आ ओकरा गेले रहे पिन्नी पीनी की कौन चीज कंकल, तो हुक्का के छेद में बीड़ी को घुसिया रही थी। हमने कहा माता जी क्या कर रही हो? तो के ठहरा बाबा पीनी घट गए, तो बीड़िए घुसिया करे रहे। अब बताओ जो हुक्का में दम लगाती है और उसके पेट में बच्चा है, तो बच्चा है कि सिंगापुरी केला? इतने बदहवास हमारी माताएं हैं। जो नहीं पीना चाहिए सो पीती हैं, जो नहीं खाना चाहिए सो खाती हैं, जो नहीं देखना चाहिए सो देखती हैं, जो नहीं सुनना चाहिए वो सुनती है। इसलिए कि सारे माता पिता गैर लाइसेंसधारी हैं, अनट्रेंड हैं सब। अब गर्भ से बच्चा बाहर आया, तेल फुलेल तो लगा दिया, बच्चा रोता है, तब उसका गायत्री मंत्र सुनिए, एल सन बेल सन धोबिया के पाट चुम्हार के चाक। बनो संस्कार कितना अच्छा होगा ये, हैं? उन नवजात शिशु के अंदर आप कैसे संस्कार भर रहे हैं? आपकी वाणी में बहुत संयम चाहिए। कहीं भी गाली सिखाने का स्कूल नहीं है, गाली सिखाने वाली किसी भाषा में किताब नहीं छपी है, किसी सत्संग मंच पर गाली का प्रशिक्षण नहीं दिया जाता है। ये छोटे छोटे बच्चे गालियों का केंद्र कैसे बना लिया अपने जीवन को? माताओं को बोलने का ढंग ठीक नहीं है, बात बात में गालियां बोलती हैं, बच्चों का संस्कार बिगड़ जाता है। आप लोग भी बात बात में गालियां बोलते हो, बच्चों का संस्कार बिगड़ जाता है। आपकी बोली में संयम हो, खान पान में संयम हो, व्यवहार में संयम हो, आपके क्रियाकलाप में शिष्टाचार हो। घर एक प्रशिक्षण केंद्र है। आप सुबह उठते हो, अपना माता पिता का नमन करते हो, प्रशिक्षण बच्चे को मिल रहा है कि हमारे माता पिता अपने माता पिता को नमन करते हैं, तो हमारे भी तो कोई माता पिता हैं, उनका नमन हम करेंगे।
पतोहू सास का नमन करती है तो बेटी भी तो एक दिन पतोहू बनने वाली है। एकदम प्रशिक्षण उसको मिलता जा रहा है। अगर दिन भर खेत में, खलिहान में, विद्यालय में, कार्यालय में काम करते हो, आपके घर में मांस, मछली, बीड़ी, खैनी, गांजा, भांग, लहसुन, प्याज, चाय, जर्दा कुछ नहीं चलता है। सब लड़के ट्रेंड हो रहे हैं, प्रशिक्षित हो रहे हैं। अगर दिन भर आप खेत में काम धाम करके आते हो और शाम को पूरे समर्थ लोग शांत होकर के बैठ में ध्यान न बैठते हो, बच्चे को संस्कार बन रहा है, वो बैठेगा वो। एक दिन किशनगंज से आगे एक गांव है।